जागुर्देव और दोस्तों मेरी चैनल सिद्ध सावर मंतर में आपका एक बार फिर से हारदिक स्वागत है और जैसा कि मैंने एक वीडियो में आपको बताए था कि मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किसी भी मंतर से किस प्रकार से अपना हर प्रकार का कारिय करवा सकते हैं चाहे आपके पास सिद्धी हो या ना हो आज मैं इसी वीडियो की माध्यम से आपको ये सब पूरी प्रिक्रिया में आपको बताने वाला हूँ इसलिए वीडियो को आप पूरा देखना, इसकिप मत करना बिल्कुल भी क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़दा महतुपूर्ण है देखिए आप किसी भी मंत्र का जाप करते हूं चाहे आप आम्नमस्षिवाय मंत्र का जाप करते हूं या ओम्क्रीम कालिकाय नम्हे कोई भी मंत्र हो या बवला मुखी माता का हो, मातंगी का हो या फिर किसी भी क्रिशन मंत्र का जाप करते हूं या फिर भगवान नारायन के मंत्र का जाप करते हूं आप हनुमान मंत्र का करते हों किसी भी लेकिन एक इस तरही के का मंत्र होता है जो की मैन साधना का मंत्र होता है जैसे की ओम नमस्षिवाय है मैन मंत्र है इसका कोई सिर्फ क्या है कि हम भगवान सिव को नमस्कार करते है या फिर ओम नमो भगवत वासु देवाय है कि हम उनको भी नमन करते है या फिर माता काली का है, उनको भी नमन करते हैं, बगला मुखी का है, या फिर किसी और दूसरी देवी देवताओं का, किसी का भी मंत्र हो, जो कि आप अपनी वैवारी की जिंदगी में, आप उस मंत्र को जाप करते हैं। अब कुछ लोग तो काली माता का जाप करते हैं, कुछ भैरो मंत्र का भी जाप करते हैं, ओम भैरवाय नमें, या ओम रिमबटका या आप दो धरना एकुरुबटका हिरी मौम, इनका भी जाप करते हैं। या फिर और दूसरे मंत्र, ओम स्री हनुमते नमें, इनका भी जाप करते हैं। कि कौन सा, ओम नमो आदेश गुरु का, अजरी बजरी बाड़ा बजरी में बजरी बंदा दसा दुवार छवार के घालत दो पलट हन्मन त्री रिसी के मारे। पहली चौकी गणपद, दूजी चौकी हन्मन, तीरी चौकी, ब्यारो चौती चौकी देत, रक्षा करन को आवे सिर नर्सिंग डेव जी, सब साचा पिंट काचा चले मंत्र इस्वर बाचा। एक यह मंत्र मैंने बताया था, अब इस मंत्र में क्या है? इस मंत्र में चार देवों की चौकी दी गई हैं और उसमें साफ-साफ किलियर किलियर कहा गया है कि भाई, जो भी इसके ऊपर कोई किसी प्रकार का घात करता है, तो हन्मान वीर पलट के उसी को मारेंगे, और नर् इसी तरीके से साबर मंत्र जो होते हैं, कुछ इस प्रकार के मंत्र होते हैं, जिनमें एक किसी भी प्रकार के कारिया को करने के लिए मंत्र में कहा जाता है। कि भई आप इससे कोई भी कारिया कर सकते हैं, इस मंत्र से केवल आप इस्तंभन का कारिया कर सकते हैं बस। तो इसलिए मैंने आपको ये समझा रहा हूँ पहले ही वीडियो में कि आप ऐसे मंत्र का जाप करते हों कि जो किसी कारिय के लिए ना कहा जाए उसमें देव को किसी कारिय के लिए ना कहा जाए किसी ऐसे मंत्र का आप जाप करते हों ठीक है चाहे वो किसी भी देव का मंत्र हो आप पिरते दिन उसका ग्यारे माला जाप करते हैं चाहे एक माला जाप करते हैं और आपको लंबा समय हो गया है जाप करते हुए तो उस मंत्र से किस प्रकार से आप अपना कारिय ले सकते हैं या कैसे आप समझ सकते हैं कि मेरे मंतर में कोई सक्ती आई है या नहीं आई है उस मंतर का प्रियोग करके ही तो देखेंगे तब ही तो आपको पता लगेगा कि भाई इसमें सक्ती आई है या नहीं आई है या फिर इस मंत्र ये मंत्र हमारा सिद्ध हुआ है या नहीं हुआ है तो कुल मिला करके मैं ये तुम से कहना चाहता हूँ कि आप उस चीज को देखेंगे कि भाई मंत्र को हम किस तरीके से यूज़ करें उसका कैसे करके देखें अब बात आती है इसमें भी क्या तरह की कंडिशन होती है कुछ देव ऐसे होते हैं कि जो तामसी हैं जैसे माता काली हो गई भैरो हो गई या फिर नर्शिंग हो गई मतलब कहने का ये कि कुछ उग्र शक्तियां है और कुछ हैं बहुत सात्विक जैसे कि नारायन भगवान की साधना हो गई भगवान स्री राम की हो गई या हनवान जी की हो गई या फिर सिव की हो गई ब्रह्मा जी की हो गई मतलब कहने का ये है कि बहुत सात्विक सक्तियां हैं जो कभी किसी का बुरा नहीं करती है ठीक है अब बात आती है कि किस मंत्र से कैसे कार्य किये जा सकते हैं मैं पिछली वीडियो में भी बता चुका हूँ कि हमेशा सात्विक मंत्रों से आप गलत कार्य करने की कोशिस ना करें वस्तिकरण किसी का कर सकते हैं ठीक है इस्तंभन भी आप कर सकते हैं लेकिन मारन दुएसन बिल्कुल मत करना ये आप सोच करके करना भी ठीक है अब इसमें आपको करना क्या होगा कि आप किस तरीके से अपने मंत्र से जो आप प्रति दिन जपते हैं चाहे आप 11 माला का जप करें चाहे दो माला का जप करें चाहे एक माला का जप करें लेकिन उसके रोज डेली उसको जपते हैं तब आपको क्या करना है आप ये देखेंगे कि आपको अगर साल दो साल तीन साल दस साल जपते हुए उसको हो गए हैं तो आप का मंतर पूर्ण रूप से काम करना सुरू कर देगा अब बात यहां पर एक और भी आती है कि कुछ लोगों का क्या होता है कि चार दिन मंतर जाप किया या दस दिन मंतर जाप कर लिया बीच में फिर गैप हो गया या तो किसी कारण से कहीं जाना पड़ा या उनका मन मंतर से उप गया साधना से उप जाता है कही लोगों का मन आरे आर चल छोड़ आज नहीं करते कल करेंगे ऐसा होता है तो ये कब होता है ये तब होता है जब आपकी मंत्र के अंदर पावारानी शुरू हो जाती है और सक्ति का खिचाव आपकी तरफ होता है तब ये होता है तब सक्ति आपको हटाती है लेकिन उस वक्त आपको द्रड़ निश्चे करके आपको मंत्र जपना चाहिए कम से कम 41 दि अगर आप डेली एक माला का जाप कर ले तो समझ लीजिए आपने गंगा इसनान कर लिया ठीक है तो ऐसे मंत्र जो इस तरीके से जाप करते हैं कि बीच बीच में गैप हो जाता है तो उन मंत्रों में सक्ति बहुत कम होती है उनमें सक्ति पूर्ण रूप से नहीं आ पाती है और जो लगातार करते हैं, उनमें शक्ति पूर्ण रूप से आजाती है, तो अब आपको क्या करना है, देखिए इस साधना में संकल्प मैन होता है, जैसे आप गुरू पूजन रोज करते हैं, वैसे ही करेंगे, जिस तरीके से आप मंत्र जाप करते हैं, वैसे ही करेंगे, ल कि एक आपको यह देखना है कि किसी विसेश कार्य के लिए मंत्र में कुछ लाइने तो नहीं दी गई हैं अगर ऐसा है तो सिर्फ आप उससे सिर्फ वही कार्य हो सकता है जो मंत्र के अंदर उन लाइनों में दिया गया है दूसरा कार्य नहीं हो सकता उससे तो ऐसे मंत्रों से आप नहीं कर सकते हैं, कोई भी कारिय है, उनसे सिर्फ वही कारिय होंगे, अब दूसरी बाती आती है कि सात्विक मंत्र जो हैं, उनसे आप मोहन वशी करने ये सब कर सकते हैं, लेकिन आपको फिर उसका गलत इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है न उस मंत्र का, आप अगर ये चा नीजिशे वो मैं आपको बता देतا हूँ, देखिये साधना भी आप ऐसे ही करेंगे, जैसे अपनी करते आये हैं, सिर्फ आपको संकल्प लेना है, संकल्प में आपको हाथ में जले करके, सिर्फ यप बोलना हैं, कि मैं अपना नाम बोलेंगे, अपने पिता का नाम, अपना गोत्र, फलानी जगह का निवासी, मैं अपने इस कारिय के लिए, अब अपना कारिय बीच में बोलेंगे, कि मालिया किसी के उपर कोई प्रेत लगा है, या किसी के कोई बीमारी लगी है, कि उसके निवारन के लिए, या मालिया की घर में कोई पर जगड़े पसाद चल रहे हैं। उन सभी के निवारण के लिए। सभ différence पर नम्रता और प्रह्म का व्यावार रहे उसके निवारण के लिए। अब मतलब कहने का ये है कि आपको उसमें बोलना पड़ेगा कि आप किस कारिये के प्रियोजन ये कर रहे हैं मंतर जाप और जब आपको अपना कारिये बोलने तो उसमें फिर आपको बाद में बोलना है कि इस कारिये के निवारण के लिए मैं फिरती दिन इतनी माला का जाप मतलब कि कितनी पांच, दस, ग्यारे, इक्टिस जो भी आपकी इ और इसमें मुझे पूर्ण रूप से सफलता मिलनी चाहिए इतना कह करके वो जल प्रत्वी पर छोड़ दे बस और फिर अपने मन में आँख बंद करके विचार करें जो आपका कारिया है उसके बारे में कि आपका कारिया पूर्ण सफलता के साथ हो रहा है और उसमें आपको सफलता मिल रही है ऐसी भावना मन में लाते हुए उस देव का या देवी का जो भी जिसकी भी आप जाप करते हैं मंतर जाप करते हैं उसको ध्यान में रख करके और मंतर जाप करना सुरू कर दें लेकिन saadhana में ऐसा नहीं है कि सिव का मंतर-जाप कर रहे हैं तो रुद्राक्ष की माला न ले कर के तुलसी की स pension ले ली देखिए इन सब चीजों है कुभि दिधान लखना पड़ता है जिस देव के लिए माला स जाती है जिस से उस्का मंतर-जाप किया जाता है तो आप उसी कविधान है तो उसी से करें ठीक है बाकी आप सारी चीज़ें कर सकते हैं पुष्प चड़ा सकते हैं टीका लगा सकते हैं भोग लगा सकते हैं वो सब चीज़ें आप साधना में इसमें कर सकते हैं लेकिन आपको उतने ही दिन साधना करनी होगी जितने दिन का आप संकल्प लेंगे, ठीक है, अब ये संकल्प जो आपने ले लिया और जब आपके साधना पूरी हो जाएगे, उसके कुछ दिनों के बाद आप देखेंगे कि वो कारिय आपका 100% पूरा होगा, लेकिन उतनी ही तेजी के साथ वो कारिय होगा, जितना आपके मंत्र में शक्ती है, अब वो आपके उपर निर्भर करता है कि आपने कितने मंत्र का जाप किया है पहले या कितनी साधना आपने की है, अगर आपने कम मंत्रों का जाप कम साधना की है, तो आपके मंत्र का प्रभाव भी कम होगा, तो इसलिए कारिय जो एधीमा होगा और लेट होगा अगर आपने बहुत तीवरता के साथ मंत्र का प्रभाव है आपके मंत्र का बहुत ज़्यादा साधना किये तो मंत्र का प्रभाव जो है वो तीवर होगा और बहुत जल्दी होगा हाला कि टाइम तो फिर भी लगता है दस दिन वीज दिन महिना तब भी टाइम लगता है लेकिन प्रभाव जरूर होगा और हंड्रेड परसंट होगा ये लेकिन इसमें जो आप मंत्र जाप करेंगे वो उसी तरीके से करना होगा कि भाई सुभै को करते हैं या किसी विक्त केवल मंत्र जाप्र और वह संकल पर लेकर के जो आपका कारिया है लेकिन इस जीन जरूर रखें कि आप जिस कारिया के लिए Yak मंत्र जाप कर रहे हैं वो संपूर्ण करें और इस बात का भी आपको ध्यान रहना है कि उससे गलत कारिया के लिए उस मन्तर का प्रयोग ना करें वरना परिनाम फिर वो आपको उसमें भी भुगतने पड़ेंगे परिनाम तो गलत कार्या का गलत नतीजा यह तो भुगतना ही पड़ेगा फिर अगर आप गलत करेंगे तो क्योंकि ना तो सात्विक सकती गलत करना चाहती है और नहीं तामसी सकती गलत करना चाहते है किसी का तो इसलिए ये ध्यान में अवस्य रखना कि जो भी आप कारिये करें चाहे आप किसी और कारिये कर रहे हैं पैसे ले करके भी आप किसी और दूसरे का कारिये कर रहे हैं तो जो आपको पैसे दे रहा है ना उसको मतलब नहीं है उसको उपर यह आएगा, तो इसलिए मेरा आपसे कहना यह है, कि जब भी आप किसी का कोई भी कारिया करें, तो अच्छे कारिया करें, भलाई के कारिया करें, ना कि किसी के बुराई के कारिया, अपने लिए भी कर सकते हैं, अपने घर परिवार के लिए भी कर सकते हैं, सरफ तरीका यही है कि किसी भी मंतर से आप करो कोई दिक्कत नहीं है काम आपके सब होंगे ठीक है ना लेकिन ये चीज ध्यान में जरूर रखना कि किस मंतर से आप कर रहे हो और उससे क्या क्या हो सकता है आप कहने लगो कि सात्विक मंतर से मारण क्रिया हो जाए तो नहीं हो गया ऐसे ठी सात्विक मंत्रों से हमेशा सात्विक कारिया ही करना ठीक है इसी के साथ आप मैं वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं तो मेरे साथ दोलिए बोले वीर बदरंगबली हनमान जी माराज की जै बोले मेरे परमहांस गुर्देव की जै